नमस्कार दोस्तों, Competition Community के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है और मैं हूं आकाश सिंह। इस वीडियो में हम इकोनॉमी करंट अफेयर डील करेंगे। जो टाइम ड्यूरेशन हम कंसिडर करने वाले हैं वह है 21 मई से 27 मई, अर्थात इन सात दिनों में जितने भी इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक इवेंट हुए हैं, इंपॉर्टेंट हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो जितने भी इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक इवेंट हुए हैं उसे हम कवर करेंगे। और अप्रोच हमारा कैसा होगा, प्री और मेंस ओरिएंटेड अप्रोच होगा, अर्थात इंटीग्रेटेड अप्रोच होगा। आसान शब्दों में किसी भी टॉपिक को डील करने के बाद उस टॉपिक से या उसके स्टैटिक पार्ट से किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं प्रीलिम्स ओरिएंटेड, उस पर हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ उस टॉपिक की उपयोगिता मेंस आधारित कैसी है उस पर भी हम बात करेंगे। और जब प्री और मेंस दोनों के दृष्टिकोण से हम किसी एक टॉपिक को डील करते हैं, इसी अप्रोच को इंटीग्रेटेड अप्रोच कह दिया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले न्यूज़ पर हम बात करते हैं। पहला न्यूज़ है, केंद्र ने अपने हिस्से से घटाई एक्साइज ड्यूटी, राज्यों पर इसका बोझ नहीं पड़ेगा, ऐसा वित्त मंत्री ने कहा है। इस न्यूज़ को डिस्कस करने से पहले थोड़ी सी पृष्ठभूमि पर हम बात कर लेते हैं। देखिए, पिछले कई दिनों से देश में पेट्रोल और डीजल की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। अब इसके पीछे कारण क्या है, तो पिछले करंट अफेयर के वीडियोस में मैंने कई बार डिस्कस किया है, थोड़ी सी बात फिर से कर देता हूँ। इंटरनेशनल लेवल पर सप्लाई चेन ब्लॉक हो गया था, क्रूड ऑयल का सप्लाई नहीं हो रहा था। उसके पीछे कारण क्या था, तो रशिया और यूक्रेन के बीच का जंग। तो जब ये दो देश के बीच में लड़ाई होगा तो इंटरनेशनल लेवल पर जो क्रूड ऑयल की सप्लाई है, जो चेन है, जो श्रृंखला है, वह रुक जाएगी, वह बाधित होगी, जिस वजह से इसका डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और अधिक डिमांड बढ़ जाने की वजह से इसकी कीमत बढ़ जाएगी। और अगर पेट्रोल और डीजल की कीमत अगर बढ़ गई तो जाहिर सी बात है कि ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो जाएगा और बाज़ार में पहुंचने वाले वस्तु भी ऊंची कीमत पर मिलने लगेंगे। तो अगर पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ती है तो ये माना जाता है कि बाज़ार में मिलने वाले लगभग सभी वस्तुओं की कीमत में वृद्धि होने वाली है। अब इस समस्या के समाधान के तौर पर क्या किया जा सकता है, तो सबसे पहले तो ये किया जा सकता है कि यूक्रेन और रशिया को बोला जाए कि भैया आप लोग अब लड़ाई झगड़ा बंद करिए, देश में बहुत ज़्यादा मुद्रास्फीति आ रही है। लेकिन ऐसा कर पाना थोड़ा सा तार्किक तौर पर संभव नहीं है। तो क्या कर सकते हैं, तो कर ये सकते हैं कि अपने आंतरिक नीतियों में कुछ ऐसा किया जा सकता है जिससे इस तेल की कीमत को रोका जा सकता है, इसकी वृद्धि को कम किया जा सकता है। तो उसी का एक समाधान है ये, उसी बढ़ी हुई वृद्धि को कम करने का एक सॉल्यूशन है। और ये सॉल्यूशन क्या है कि गवर्नमेंट ने टैक्सेस कम कर दिए। अब अगर एक्साइज ड्यूटी या उत्पाद शुल्क या टैक्सेस, आसान शब्दों में हम टैक्स समझकर चलते हैं, अगर गवर्नमेंट टैक्स कम कर दे इनमें, तो इसकी कीमत बाज़ार में जो होगी वह कम हो जाएगी और जो इन्फ्लेशन बढ़ रहा है उसकी गति थोड़ी सी धीमी हो जाएगी।
तो मोटा मोटी बात तो इतनी ही है, लेकिन चलिए कुछ और डिस्कशन हम करते हैं, कुछ छोटी छोटी बातें इसमें और निकल कर आएगी तो उस पर भी हम बात करते हुए आगे बढ़ेंगे। चलिए सबसे पहले हम इसकी उपयोगिता पर बात करते हैं। तो ये प्रश्न पत्र दो के भाग एक विषय निबंध अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय स्तर के मुद्दों पर बात के आधार से ये महत्वपूर्ण है। अब देखिए, इस टॉपिक पर कोई निबंध आपसे नहीं पूछा जाएगा, लेकिन पिछले दिन ही मेंस का एग्ज़ाम हुआ और उसमें एसे का क्वेश्चन आया और एसे पर एक टॉपिक था यूनाइटेड नेशन से संबंधित, जो कि पूछा गया था रशिया यूक्रेन के वॉर के दृष्टिकोण से। तो अब ये बातें भी लगभग लगभग उसी से जुड़ी हुई है, अंतर्राष्ट्रीय समीकरण पर जुड़ी हुई बात है ये, तो हमें जानकारी होनी चाहिए। हो सकता है कि कई बार निबंध में ये मुख्य रूप से आप इस्तेमाल ना कर पाए, लेकिन एक दो लाइन में आप ऐसे जिक्र कर सकें। तो कुछ कंटेंट हमारे पास होना चाहिए जो भले निबंध के रूप से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन कहीं पर इस्तेमाल करना पड़ सकता है। तो इस तरह से हम, इस नज़रिए से हम इस टॉपिक को देखते हुए आगे बढ़ते हैं। तो निबंध के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये इंपॉर्टेंट है ये। साथ ही साथ प्रश्न पत्र पाँच भाग एक, भारत एवं छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था, मुख्य रूप से भारत की अर्थव्यवस्था और टॉपिक सार्वजनिक राजस्व अर्थात सरकार की आय, इससे संबंधित ये टॉपिक है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पेट्रोल पर आठ रुपये और डीजल पर छः रुपये लीटर की कटौती रोड एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सेस से की गई है। तो चलिए सबसे पहले हमारे सामने एक शब्द आया सेस, इसे हम उपकर भी कहते हैं। तो जरा ये डिस्कस कर लेते हैं कि ये उपकर क्या होता है। तो ये उपकर कर पर ही कर को कहते हैं। कर की जो राशि है उसी राशि पर कुछ प्रतिशत और लग जाता है और एक बड़ी राशि बन जाती है। लेकिन ये जो कर पर कर लगाया जाता है, इस ये किसी विशेष उद्देश्य के लिए लगाया जाता है, जैसे कि इनकम टैक्स प्लस तीन परसेंट एजुकेशन सेस या कृषि कल्याण सेस या स्वच्छ भारत सेस या कंपनसेशन सेस। तो सेस के पहले कुछ विशेष तौर का नाम आपको दिख रहा होगा। तो ये जो सेस लगाया जाता है ये किसी विशेष उद्देश्य के लिए ही लगाया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल एजुकेशन सेस, तो ये इस कर पर कर लगाने से जो अतिरिक्त राशि मिलेगी, इस एजुकेशन सेस से जो अतिरिक्त राशि सरकार को मिलेगी, इस राशि का उपयोग एजुकेशन के लिए किया जाएगा। विशेष उद्देश्य क्या है यहाँ पर? एजुकेशन है। ठीक ऐसा ही कृषि कल्याण सेस, तो इससे जो अतिरिक्त राशि सरकार को मिलेगी उसका इस्तेमाल किया जाएगा कृषि के विकास में। स्वच्छ भारत सेस, तो यहाँ से जो अतिरिक्त राशि मिलेगी उसका इस्तेमाल किया जाएगा स्वच्छ भारत के लिए, अर्थात विशेष उद्देश्य क्या रहेगा, भारत को स्वच्छ करना। तो सेस या उपकर क्या है? कर पर ही कर लगाने से अतिरिक्त राशि जो मिलती है उसे ही हम उपकर कहते हैं, उसे ही सेस कहते हैं, जो किसी विशेष उद्देश्य से ही अर्जित की जाती है। 2021 में भी इसी मद में कटौती हुई थी। ताज़ा और नवंबर 2021 की एक्साइज ड्यूटी से कटौती से सालाना 2.20 लाख करोड़ रुपए का बोझ आएगा, जिसे केंद्र सरकार वहन करेगी। जरा इस पर भी हम बात कर लेते हैं। देखिए, अगर सरकार कर की दर कम करती है तो इससे एक पॉइंट क्या बनता है कि सरकार को कर राजस्व क्या मिलेगा, अधिक मिलेगा या कम? तो हाँ, कम मिलेगा। अब अगर सरकार को कर राजस्व कम मिला और सरकार के जो व्यय हैं वो कांस्टेंट हैं, तो सरकार को क्या करना होगा, इस कमी को, इस जो डिफरेंस है आय और व्यय के बीच का जो डिफरेंस है उसे पूरा करने के लिए सरकार को उधार लेना होगा। और सरकार को उधार लेना होगा तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि सरकार का राजकोषीय घाटा भी बढ़ेगा। अब आप कमेंट सेक्शन पर मुझे बताएंगे कि ये राजकोषीय घाटा क्या होता है, और ये मेंस के एग्जाम में भी पूछा गया था, फिस्कल डेफिसिट। ठीक है, तो अगर सरकार महंगाई को कम करने के लिए कर की दर कम करती है तो उसका एक प्रभाव ये पड़ सकता है कि सरकार का राजकोषीय घाटा बढ़ेगा। लेकिन इसका पॉजिटिव व्यू कैसा दिखेगा? पॉजिटिव व्यू जरा हम समझते हैं। अगर कर की दर कम होगी तो वस्तुओं की कीमत कम होगी, और वस्तुओं की कीमत अगर कम होगी तो बाजार में मांग बढ़ेगा, और अगर बाजार में मांग बढ़ेगा तो देश की जीडीपी भी बढ़ेगी, या फिर आप ये कह सकते हैं कि देश में रोजगार बढ़ेगा, लोगों की आय बढ़ेगी, और लोगों की अगर आय बढ़ी तो सरकार को कर राजस्व भी अधिक मिलेगा, क्योंकि लोगों की आय से ही सरकार की आय बनती है। और अगर कर राजस्व सरकार का अधिक होगा तो राजकोषीय घाटा कम होगा। ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। अब आपके मन में ये सवाल आएगा कि सर आप दोनों ही बात में अलग-अलग बात कर रहे हैं या उल्टा बात कर रहे हैं। तो देखिए, तत्काल प्रभाव से तो पहला वाला पॉइंट जस्टिफाइड है, तत्काल प्रभाव से, और ये जो दूसरा पॉजिटिव वाला बात मैं आपको बता रहा हूँ ये थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन होगा ज़रूर। थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, लेकिन होगा ज़रूर। तत्काल प्रभाव से तो हाँ सरकार पर भार पड़ेगा, सरकार को अतिरिक्त आय का जुगाड़ करना पड़ेगा, और जुगाड़ मतलब उधार लेना पड़ेगा, ये तत्कालिक प्रभाव पड़ेगा। लेकिन दीर्घकालिक क्या होगा कि मुद्रास्फीति अगर नियंत्रित होगी तो देश में जीडीपी अच्छी होगी, जीडीपी बढ़ेगी और सर लोगों की आय बढ़ेगी, जिससे सरकार की आय भी बढ़ेगी। चलिए, अब ये जो टॉपिक अभी तक आप लोगों ने समझा, इस पर आधारित एमसीक्यू हम डिस्कस करते हैं। एमसीक्यू क्या कहता है?
हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा पेट्रोल व डीजल के उत्पाद शुल्क में कटौती का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव संभावित है, क्या इंपैक्ट एक्सपेक्टेड है? चलिए, मुद्रास्फीति कम होगा, राजकोषीय घाटे में वृद्धि होगा, मुद्रास्फीति अधिक होगा। तो देखिए ये तीसरा पॉइंट तो नहीं होगा, तो जहां पर ये तीन वाला स्टेटमेंट आपको दिखेगा उस ऑप्शन को काटते चलिए, एलिमिनेट कर दिए, जो बच गया वो सही आंसर, ऑप्शन डी सही आंसर होगा। ठीक है, तो ये एलिमिनेशन मेथड है कि आपको सही अगर नहीं पता और आपको पता है कि गलत कौन सा है तो गलत को हटाते चलिए, सही के पास आप ऑटोमेटिक पहुंच जाएंगे। तो अगर उत्पाद शुल्क में कटौती होगा तो मुद्रास्फीति कम होने की संभावना है और सरकार की राजकोषीय घाटे में वृद्धि होने की भी संभावना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब राजकोषीय घाटा अगर बढ़ेगा क्योंकि सरकार की आय कम है तो उस पर आधारित भी कुछ बात यहाँ पर इंपॉर्टेंट कुछ न्यूज़ आर्टिकल में मिले तो मैंने यहाँ पर रख लिया। चलिए डिस्कस करते हैं। नुकसान को पाटने के लिए एक लाख करोड़ रुपए उधार ले सकती है सरकार। ठीक है, वही बात, एक्साइज ड्यूटी घटाने से सरकारी खजाने को होने वाले नुकसान की भरपाई के लिए केंद्र सरकार एक लाख करोड़ रुपए उधार ले सकती है। ठीक है, लेकिन दरअसल जीएसटी के साथ आयकर मद में हुई अधिक आमदनी, जीएसटी भी बढ़ा है और आयकर भी बढ़ा है, तो इसमें जो अधिक आमदनी हुई है वह आमदनी खाद्य और उर्वरक सब्सिडी वितरित करने में चली जाएगी। खाद्य और उर्वरक सब्सिडी पर अतिरिक्त खर्च से बेअसर हो जाएगी। तो भाई जो यहाँ से एक्स्ट्रा इनकम आएगा जीएसटी से और इनकम टैक्स से आएगा नहीं, आया है एक्चुअल, एक्चुअल में, तो ये जो अधिक आय आया है, अतिरिक्त आय पहुंची है सरकार तक, ये कहाँ चला जाएगा? तो ये अतिरिक्त सब्सिडी बांटने में चला जाएगा। ऐसे में केंद्र को इस नुकसान से अतिरिक्त बाजार उधारी के माध्यम से वहन करना होगा। ठीक है, लेकिन सरकार की तरफ से ये स्टेटमेंट आया है कि भले हमने एक्साइज ड्यूटी कम कर दिया है, लेकिन उसके बावजूद अभी उधार लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अब आगे का पता नहीं, लेकिन अभी देखकर ऐसा लग रहा है कि सरकार अपने अन्य साधनों से आय इकट्ठा कर लेगी और उधार लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ऐसा सरकार का स्टैंड है। बाकी देखेंगे, जैसा जैसा समय आता जाएगा, अपडेट होता जाएगा, हम डिस्कस करते जाएंगे। मुद्रास्फीति कम होने की संभावना है, तो पेट्रोल उत्पाद पर अगर आठ रुपये और छः रुपये प्रति लीटर की कटौती होगी तो जून से खुदरा महंगाई 25 आधार अंक घट सकती है, अर्थात 0.25 परसेंटेज इन्फ्लेशन कम हो सकता है जून से। अब आप कहेंगे कि सर बस इतना ही कम, तो भाई ये इतना भी बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, और अगर ये इसी तरीके से बना रहेगा तो आगे चलकर ये इन्फ्लेशन का जो रेट है और कम होगा। और एक न्यूज़ ये भी आ रहा है कि ऐसा संभावित है कि जून में जो मॉनेटरी पॉलिसी आएगी, जो मौद्रिक नीति आएगी, उस मौद्रिक नीति में आरबीआई रेपो रेट को और बढ़ा सकती है। अभी बीच में बढ़ाया गया था, लगभग 40 आधार पॉइंट बढ़ाया गया था। ऐसी संभावना है कि रेपो रेट को और बढ़ाया जाएगा और अगर रेपो रेट और अधिक बढ़ा तो इन्फ्लेशन का रेट और कम हो सकता है, ऐसी संभावना है। ठीक है, तो इस न्यूज़ में लगभग लगभग इतनी ही बातें हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कंटेंट में, और अगला कंटेंट है विशेष आहरण अधिकार से, अर्थात स्पेशल ड्राइंग राइट्स। उपयोगिता क्या है? तो प्रश्न पत्र सात के भाग दो में अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय खेल घटनाएं एवं संगठन विषय है, और जिसमें है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, और ये एसडीआर प्रत्यक्ष तौर से आईएमएफ से रिलेटेड है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से संबंधित है। तो इस पर भी बात करने से पहले थोड़ी सी पृष्ठभूमि हम इसकी भी देख लेते हैं कि एक्चुअल में मामला क्या है, और फिर उसके बाद हम पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहली बात तो यही है कि स्पेशल ड्राइंग राइट्स क्या है। तो देखिए, special drawing rights SDR IMF का एक टूल है जिसमें कुछ करेंसीज को रखा गया है, उसका बास्केट बनाया गया है, और इन करेंसीज के आधार पर इसका कुछ इक्विवेलेंट वैल्यू डिसाइड किया गया है और वह वैल्यू डॉलर में दर्शाया जाता है, और ये इस्तेमाल किया जाता है किसी भी करेंसी के एक्सचेंज के लिए। किसी भी करेंसी अर्थात ये जो दिया गया है बास्केट में, उस करेंसी के बदले इसे इस्तेमाल किया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी मान लेते हैं कि डॉलर की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है हमें, ठीक है, तो हम रुपए देकर डॉलर खरीदेंगे, अर्थात इंपोर्ट अगर हम बहुत ज़्यादा कर रहे हैं तो डॉलर में ही सामने वाला व्यक्ति जो है डॉलर में ही हमें कोई प्रोडक्ट देगा, तो हम रुपए देकर डॉलर खरीदेंगे। तो रुपए देकर अगर हम डॉलर खरीदेंगे तो इससे होगा क्या, डॉलर की डिमांड बढ़ेगी, डॉलर मजबूत होगा। दूसरा पक्ष ये है कि रुपए कमज़ोर होगा, तो एक्सचेंज रेट बढ़ता जाएगा, अर्थात एक डॉलर सत्तर रुपये के बराबर अगर था तो क्या हो जाएगा, एक डॉलर बराबर पचहत्तर रुपये। तो अगर इस तरह से एक्सचेंज हम करते रहेंगे तो जो एक्सचेंज रेट की वॉलेटिलिटी है मार्केट में, ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएगी और बहुत ज़्यादा दिक्कत भी हो सकती है। तो इसलिए क्या किया जा सकता है कि हम एसडीआर को देकर डॉलर ले लें। तो एसडीआर को देकर अगर डॉलर लेंगे तो हमारा रुपये कमज़ोर होने से बचेगा। देखिए कमज़ोर तब भी होगा क्योंकि डॉलर की डिमांड तो बढ़ ही रही है ना अल्टीमेटली, लेकिन उतना प्रभाव नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा शॉक अब्जॉर्ब अब्जॉर्बिंग हो जाएगा। तो इस एसडीआर को डॉलर के बदले भी हम दे सकते हैं, हम यूएन के बदले भी दे सकते हैं, हम पाउंड के बदले भी दे सकते हैं, येन के बदले भी दे सकते हैं। अर्थात एसडीआर एक ऐसा टूल है जिसका इस्तेमाल करके हम करेंसीज को एक्सचेंज कर सकते हैं। ठीक है, कौन कौन से करेंसीज हैं इस बास्केट में जिसके इक्विवेलेंट इस एसडीआर की वैल्यू बनाई गई है, तो बात कर लेते हैं। यूएस डॉलर है, यूरो है, युआन है, येन है, पाउंड है। युआन को 2016 में जोड़ा गया था और इन सब करेंसीज के अपने अपने वेटेज हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा वेट यूएस डॉलर का है, फिर यूरो का है, फिर युआन का है, फिर येन का है, फिर पाउंड का है। अर्थात सबसे ज़्यादा जो इसमें भार बनाकर रखा है वह कौन है? American dollar. चलिए अब पढ़ते हुए आगे बढ़ते हैं। आईएमएफ ने वर्ष 2016 में चीनी मुद्रा युआन के टोकरी में शामिल होने के बाद से एसडीआर मूल्यांकन की अपनी पहली नियमित समीक्षा में युआन का भार अंक बढ़ाया है। अर्थात ये जो युआन है इसका भार बढ़ा है। पहले इसका भार कितना था? 10.2, और अब भार हो गया है 12.28। साथ ही साथ अमेरिकी डॉलर का भारांक भी इकचालीस दशमलव सात तीन प्रतिशत से बढ़ाकर तिरालीस दशमलव तीन आठ कर दिया गया है। तो युआन का तो बढ़ा है, साथ ही साथ किसका बढ़ा हुआ है? अमेरिकन डॉलर का बढ़ा हुआ है। और उसके अलावा उसके अलावा बाकी सबका जो वेटेज है वो लगभग लगभग कम किया गया है, चाहे वो यूरो हो, चाहे वो येन हो, चाहे पाउंड हो। तो अमेरिका का और युआन का जो वेटेज है, इनकी करेंसी का जो वेटेज है एसडीआर के वैल्यू निकालने के लिए उनका वेटेज बढ़ाया गया है। समीक्षा के बाद मुद्राओं के भारांक की रैंकिंग समान है, रैंक में कोई परिवर्तन नहीं आया है और साथ ही युआन तीसरे स्थान पर अभी भी बना हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एसडीआर की परिचय, तो वही परिचय जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों को दे दिया है, आप स्क्रीनशॉट लेकर इसे पढ़ सकते हैं। एसडीआर बास्केट में यूएस डॉलर, यूरो, जापानी येन, पाउंड स्टर्लिंग एवं चीनी रमनबी मौजूद है। ये पांच करेंसीज हैं। चलिए क्वेश्चन, हाल ही में आईएमएफ की समीक्षा के बाद मुद्राओं के भारांक रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर कौन है? तो कौन है? American dollar. जब यह भारांक समीक्षा भारांक नहीं बदला गया था उसके बावजूद भी शीर्ष स्थान पर कौन था? American dollar. IMF की समीक्षा के बाद अमेरिकी डॉलर का भारांक बढ़ाकर कितना प्रतिशत किया गया है? तो 43.38% कर दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अर्थात अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं और ये हमारे पेपर सेवन पार्ट टू से कनेक्टेड है, रिलेटेड है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जब माना जाता है कि पूरा विश्व लगभग बर्बाद हो चुका था, तो विश्व के पुनर्गठन के लिए, पुनर्संरचना के लिए विश्व बैंक और आईएमएफ का गठन किया गया। इनको जिम्मेदारी दी गई कि जो पूरा विश्व बर्बाद हो चुका है इस जंग की वजह से, इस युद्ध की वजह से, तो उस बर्बादी से विश्व को बाहर निकाला जाए और पूरे विश्व को पुनः स्थापित किया जाए। इस उद्देश्य के साथ इस आईएमएफ का गठन किया गया था। आईएमएफ की स्थापना 1945 में हुई थी और यह उन 190 देशों द्वारा शासित और उनके प्रति जवाबदेह है जो इसके वैश्विक सदस्य हैं। तो कितने सदस्य हैं इसके? 190 सदस्य हैं।
भारत ने इसकी सदस्यता 27 दिसंबर 1945 को ग्रहण की थी। ठीक है, आईएमएफ का उद्देश्य क्या है? तो प्राथमिक उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली की स्थिरता। तो जो मॉनेटरी सिस्टम है उसकी स्थिरता इसका पहला ऑब्जेक्टिव है। विनिमय दरों को और अंतर्राष्ट्रीय भुगतान की प्रणाली को रेगुलेट करना भी इसका ऑब्जेक्टिव है। तो एक्सचेंज रेट और जो इंटरनेशनल लेवल पर एक कंट्री का दूसरे कंट्री के साथ में जो इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन चल रहा है, इस पर भी निगरानी रखना, अर्थात कितना इंपोर्ट कौन कर रहा है, कितना एक्सपोर्ट कर रहा है, किस करेंसी के बीच में क्या एक्सचेंज रेट बना हुआ है, ये सब चीज़ को देखना और अगर कोई समस्या आए तो उस समस्या को दूर रखना, समस्या अगर आ ही जाए तो उसका समाधान निकालना, ये सारा जिम्मेदारी आईएमएफ का ही होता है। ठीक है, चलिए अब भारत और आईएमएफ के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए, जो सदस्य देश हैं उन सदस्य देशों के आर्थिक स्थिति के आधार पर उनको वोटिंग पावर मिला है, उनको कोटा मिला है। तो ज़रा उस पर भी हम बात कर लेते हैं और ये एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है। वर्ष 2016 में आईएमएफ में कोटा और प्रशासन संबंधी सुधार हुए थे। इसके अनुसार भारत का मतदान अधिकार, वोटिंग पावर बढ़ाकर 2.3 से 2.6 कर दिया गया था। चीन का ज़्यादा बढ़ा था, 2.2% बढ़ाया गया था और 3.8 से 6 परसेंटेज हो गया था। वर्तमान में भारत के पास आईएमएफ में विशेष आहरण अधिकार कोटा है 2.75% और वोट है 2.63%। तो सदस्य देशों को एसडीआर प्रदान किया जाता है। तो भारत के पास जो एसडीआर आएगा, टोटल एसडीआर का कितना प्रतिशत एसडीआर आईएमएफ भारत को देगा? तो उत्तर क्या है, 2.75% एसडीआर भारत को मिलेगा आईएमएफ के द्वारा। और मतदान अधिकार कितना है भारत के पास? तो 2.63% मतदान अधिकार है। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन, वर्तमान में भारत के पास आईएमएफ में विशेष आहरण अधिकार कोटा और वोट कितने प्रतिशत हैं? तो उत्तर क्या है, 2.75 और 2.63%। भारत के विदेशी मुद्रा भंडार के अंतर्गत आईएमएफ में क्या शामिल है? तो इसका जवाब यहाँ पर है। आईएमएफ में स्वर्ण भंडार, विदेशी मुद्रा संपत्ति, रिजर्व ट्रेंच के अलावा अन्य विशेष आहरण अधिकार भी शामिल है। तो इसका उत्तर क्या होगा? उपरोक्त सभी। स्वर्ण भंडार भी है, विदेशी मुद्रा संपत्ति भी है, रिजर्व ट्रेंच भी है और विशेष आहरण अधिकार भी है। तो ये सब कुछ भारत के विदेशी मुद्रा भंडार के हिस्से बनाते हैं। चलिए अंतिम न्यूज़ पर हम बात कर लेते हैं। चौथी तिमाही में 3.5% रह सकती है वृद्धि, ऐसा इकरा ने कहा है। इकरा क्या है? इकरा एक रेटिंग एजेंसी है जो रेट करती है किसी भी अर्थव्यवस्था को उसके आर्थिक स्थिति के आधार पर। तो रेटिंग एजेंसी इकरा का मानना है कि समाप्त वित्त वर्ष अर्थात 2021-22 जो समाप्त हो चुका है उसकी चौथी तिमाही में अर्थात जनवरी, फरवरी, मार्च। सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर गिर कर 3.5 परसेंटेज रहेगी और तीसरी तिमाही में ये कितना था? 5.5 परसेंटेज था। ठीक है, अब ये वृद्धि दर कम क्यों अनुमान लगाया गया है? क्योंकि इस टाइम पर क्या हुआ था, ओमिक्रॉन आया था, एक वेरिएंट था कोविड का, जिसकी वजह से थोड़ा सा इकोनॉमिक एक्टिविटी फिर से इम्पैक्ट हुआ था, तो इसकी वजह से जीडीपी ग्रोथ रेट थोड़ी सी डाउन होगी। ठीक है, जिन्सों के दाम अधिक हो गए, जिन्स अर्थात कमोडिटीज़, वो जिन्स नहीं जो हम पहनते हैं, ठीक है, तो कमोडिटीज़ के प्राइस बढ़ गए थे। कमोडिटीज़ के प्राइस बढ़ जाने से जो प्रोडक्ट की कीमत है, अन्य प्रोडक्ट की कीमत है, उस, उसमें वृद्धि हुई थी और उसका डिमांड मार्केट में कम होगा तो भी जीडीपी डाउन होगी, उसकी जो ग्रोथ रेट है वो कम होगी। ठीक है, और इसके साथ ही मार्च में सामान्य से ज़्यादा गर्मी पड़ने से गेहूं की पैदावार में भी प्रतिकूल असर पड़ा था। तो ये तीन कारण थे, ओमिक्रॉन, जिन्सों की दाम बढ़ जाना और गेहूं का कम उत्पादन होना। इसकी वजह से इकरा रेटिंग एजेंसी ने यह अनुमान लगाया है कि चौथी तिमाही में ग्रोथ रेट कम होगा। उत्तर देखते हैं। इकरा के अनुसार 2021-22 की चौथी तिमाही में भारत की जीडीपी कितना प्रतिशत अनुमानित है? तो उत्तर क्या है? 3.5 परसेंटेज। ठीक है, रेटिंग एजेंसी इकरा का वर्ष 2021-22 की चौथी तिमाही में जीडीपी में कमी के पीछे कारण क्या है? तो ओमिक्रॉन, जिन्सों के दाम बढ़ जाना और गेहूं की पैदावार में प्रतिकूल असर पड़ना। ठीक है, अर्थात उपरोक्त सभी। तो इस वीडियो में, इस पार्ट में हम इतने ही इवेंट को, इतने ही करंट पार्ट को हम डील करेंगे, क्योंकि इसके अलावा भी और कुछ खबर ज़रूर थे लेकिन हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उतने महत्वपूर्ण नहीं थे, तो अननेसेसरली का मैंने वीडियो में उसको जगह नहीं दिया, नहीं तो अननेसेसरली का पढ़ने का बर्डन बढ़ जाता। अगले सप्ताह, अगले सप्ताह के इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक इवेंट को लेकर मैं फिर से आपके सामने आऊँगा। तब तक के लिए take care, good bye and thank you.